स्वागत है एक बार फिर आपका अपने ही चैनल HatkePredictor में। इस वीडियो में हम बात करेंगे नॉर्दर्न वर्सेस सेंट्रल पंजाब का, जो पाकिस्तान कप 2020 मतलब 2020-2021 का हो रहा है। पाकिस्तान का ये वनडे कप है, ये मैच नंबर छः है, मतलब तीन मैचेस मतलब सेम डे पे खेला जाएगा, जिसमें एक मैच यहाँ पे फैंटेसी प्लेटफॉर्म्स पे एडेड है वह ड्रीम इलेवन पे वगैरह, तो उसी के बारे में हम बात करेंगे। Venue State Bank stadium Karachi के अंदर ये मैच खेला जाएगा। वेदर रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ का जो वेदर है वो सनी वेदर रहेगा, तो बारिश का कोई चांसेस नहीं है। जो पिच है ना यहाँ का, मतलब वेन्यू मतलब स्टेट बैंक स्टेडियम कराची के अंदर का जो पिच है उसकी अगर बात करें तो यहाँ पे अभी मैं मान के चल रहा हूँ बैलेंस्ड विकेट है, मतलब क्या बताएं, न्यूट्रल विकेट है, बॉलर्स और बैट्समैन दोनों को हेल्प मिलेगी। लेकिन जैसे जैसे मैच चलता जाएगा सेकेंड इनिंग्स में यहाँ पे जो है बैट्समैन को मुश्किल होने वाली है बैटिंग करने के लिए। तो फर्स्ट इनिंग्स ईजी हो सकता है यहाँ पे और सेकंड इनिंग्स यहाँ पे थोड़ा बैट्समैन मुश्किल हो सकता है बैट्समैन को, और बॉलर्स आपको सेकंड इनिंग्स के जो बॉलर्स रहेंगे वो आपको अच्छा करते हुए दिख सकते हैं। जो भी टीम टॉस जीतेगी मेरे हिसाब से यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करना चाहेगी। एवरेज स्कोर इस मैच के लिए प्रेडिक्ट किया गया मेरे हिसाब से 280 तक का यहाँ पे स्कोर बन सकता है। अब यहाँ पे नॉर्दर्न की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है। ऑलरेडी एक मैच खेल चुकी है नॉर्दर्न और सेंट्रल पंजाब भी एक मैच खेल चुकी है ड्रो, जो कि ड्रीम इलेवन पे एडेड था, मगर नॉर्दर्न का जो मैच था वो ड्रीम इलेवन पे एडेड नहीं था। मैंने यहाँ पे उनका सारा स्कोर दिया हुआ है, लास्ट मैच में उन्होंने क्या किया था, कौन से ग्यारह प्लेयर खेले थे और कौन से प्लेयर्स हमें बेंच पे देखने को मिले थे। अब मेरे हिसाब से यही प्लेयर्स खेलते हुए दिखेंगे या फिर बेंच में से कोई एक अंदर आ भी सकता है। अब इसमें अली इमरान और नासिर नवाज़ ओपन करते हुए दिखे थे। नासिर नवाज़ आपको बॉलिंग डिपार्टमेंट में मिलेगा, अभी वे बैटिंग सेक्शन में नहीं दिया गया बॉलिंग डिपार्टमेंट में, लेकिन ओपन किया था प्लस बॉलिंग नहीं की थी इसने, बिल्कुल बॉलिंग नहीं की थी। अगर आप लोगे तो आपको एज ए बैटर आपको लेना पड़ेगा बॉलिंग डिपार्टमेंट से नासिर नवाज़ को। बॉलिंग करेगा लेकिन बहुत कम बॉलिंग करता है, right arm medium fast bowler है, बहुत रेयर बॉलिंग करता है। अगर हमारी किस्मत अच्छी है, हमने पिक किया है grand league mini grand league की टीम्स में, अगर बॉलिंग करके विकेट ले लेगा तो हमारे लिए एक अच्छी पिक यहाँ पे नासिर नवाज़ की हो सकती है। अली इमरान ने सत्ताईस किया प्लस जीरो विकेट, तीन ही ओवर गेंदबाजी की। उसके बाद नासिर नवाज़ बारह, उमर अमीन वन फिफ्टी not out रहा था, बहुत अच्छी पारी उमर अमीन ने खेली थी। ये भी बॉलिंग कर सकता है, पार्ट टाइम बॉलर है उमर अमीन भी, इंटरनेशनल को भी रिप्रेजेंट कर चुका है यहाँ पे पाकिस्तान को। उसके बाद आसिफ अली चौदह पे आउट हो गया। प्लेयर बहुत बढ़िया है लेकिन मतलब रिसेंट फॉर्म इसका बहुत ख़राब चल रहा है आसिफ अली का, जहाँ पे भी जा रहा है अच्छा परफॉर्म करते हुए नहीं दिख रहा है, बहुत मतलब बहुत कम रन ये बना पा रहा है, लेकिन जब भी टिकेगा तो आपको लंबी पारी करते हुए दिख जाएगा आसिफ अली। उसके बाद मोहम्मद नवाज़ जो कि कैप्टन है टीम का, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, साठ रन किया था प्लस दो विकेट, पूरे दस ओवर इसने डाला था। Hammad Azam right arm medium batting section में आपको मिलेगा, लेकिन ये एक ऑलराउंडर है, छः ओवर इसने भी डाला था, बीस रन प्लस एक विकेट। उसके बाद मुबासिर खान सात रन पे रन आउट हो गया प्लस दो विकेट, पूरे नौ over, right arm off break bowler है। यहाँ पे एक चीज़ आप देख सकते हो ना, देखो स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स पूरे दस ओवर डालते हुए दिखा, राइट आर्म ऑफ ब्रेक पूरे नौ ओवर डालते हुए दिखा। बाकी जो यहाँ के पेसर्स थे, पेसर्स यहाँ पे कम ओवर करते हुए दिखे हैं, सिर्फ सलमान इरशाद को छोड़ के। सलमान इरशाद ने यहाँ पे नौ ओवर डाला था लेकिन यहाँ पे बॉलिंग कौन पूरी करेगा ये बताना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मेरे हिसाब से स्पिनर्स यहाँ पे आपको ज़्यादा ओवर्स डालते हुए दिख सकते हैं। उसके बाद आमिर जमाल, इसने भी दो विकेट लिया था, साढ़े चार ओवर। सुहेल तनवीर चौदह रन प्लस एक विकेट। जमाल अनवर भैया विकेट कीपिंग सेक्शन में है, लेकिन बैटिंग करने के लिए आया ही नहीं, बहुत नीचे इसको रखा गया है। कर सकता है बैटिंग मोहम्मद नवाज या हमाद आजम के बाद। इनका जो बैटिंग डेप्थ है ना वो यहाँ तक है, मतलब इनका जो एग्जैक्ट बैटिंग डेप्थ है वो ये यहाँ तक है। प्लस सुहेल तनवीर भी बैटिंग कर सकता है, आमिर जमाल भी बैटिंग कर सकता है और यहाँ से जमाल अनवर भी यहाँ पे बैटिंग कर सकता है। तो ऑलमोस्ट इनके जो प्लेयर्स हैं सारे बैटिंग यहाँ पे कर सकते हैं। सलमान इरशाद ने भी एक विकेट लिया था, नौ ओवर की गेंदबाजी बेंच पे। अतर महमूद, फैज़न रियाज, मोहम्मद इस्माइल, नौमान अली, तैमूर सुल्तान यहाँ पे बेंच पे देखने को मिले थे। नौमान अली अगर खेलता है तो सीधी सीधी बात है, पिक करना है, ड्रॉप नहीं करना है। लाइनअप्स अगर मिल जाएगा तो बढ़िया रहेगा। देखते हैं, मैं भी चेक करूंगा लाइनअप्स के लिए, जैसे ही मिलता है तो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, वरना हम सेफ पिक्स लेकर चलेंगे। अगर लाइनअप्स आता है तो हम नौमान अली अगर प्लेइंग इलेवन में अनाउंस रहेगा तो ये मस्ट पिक ऑप्शन रहेगा आपके लिए नौमान अली का। उसके बाद यहाँ पे इनका लिस्ट ए का स्टैट्स दिया हुआ है, मतलब जो ओडीडी मैचेस में इन्होंने किया है, वनडे डोमेस्टिक मैचेस में, सारा स्टैट्स आपके सामने है। इसके हिसाब से आप अपनी टीम बना सकते हो। मैं टीम डिस्कस करूंगा जब ड्रीम इलेवन का टीम हम बनाएंगे तब मैं वहाँ पे डिस्कस करूंगा। यहाँ से मैंने आपको सारे प्लेयर्स मतलब दे दिए हैं, आप जो बेंच पे थे उनकी बात हम करते हैं। अतर महमूद आठ मैचेस में आठ विकेट। उसके बाद Faizan Riaz leg break bowler है, खेलता है तो एक बढ़िया पिक रहेगी आपके लिए। फैज़ान रियाज की भी one five seven five run हैं फोर्टी फाइव इनिंग्स में, thirty seven point five zero की एवरेज है। टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर सकता है, प्लस सोलह विकेट इसने लिया हुआ है। M Ismail left arm medium छः मैचेस में सात wicket. Nauman Ali slow left arm orthodox eighty one matches eighty innings में आठ सौ तीन रन भी किए हैं, प्लस एक सौ आठ विकेट भी इसने निकाला हुआ है। अगर खेलता है तो देखो फैज़ान रियाज अगर खेल रहा है तो मस्ट पिक है, नौमान अली अगर खेल रहा है तो यहाँ से मस्ट पिक ऑप्शन रहेगा आपके लिए। स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो, किसी प्लेयर पे रिस्क लेके इनको लेकर चलना, उम्मीद है अच्छा करते हुए टीम यहाँ पे हमारी दिख सकती है। उसके बाद तैमूर सुल्तान, उतना कोई खास ऑप्शन नहीं, डिसेंट ऑप्शन है तैमूर सुल्तान का भी यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर बात करें सेंट्रल पंजाब की, तो सेंट्रल पंजाब में ओपन करते हुए दिखे थे तैयब ताहिर और रिजवान हुसैन। ताहिर तीन रन पे आउट हो गया था, लेकिन रिजवान हुसैन ने 48 किया। उसके बाद मोहम्मद साद आया था 20 रन, मोहम्मद अखलाक बहुत अच्छी पारी खेल के गया था 117 की, साद नसीम ने भी 101 किया। ए सफ़ी अब्दुल्लाह ने तीन रन पे आउट हो गया था, लेकिन पूरे आठ ओवर डाला था। यहाँ पे भी देख सकते हो पूरे आठ over slow left arm orthodox, ये भी स्पिनर है, इसने ज़ीरो विकेट। उसके बाद Qasim Akram right arm off break, ये भी 8.3 ओवर डालते हुए दिखा था, तीन रन प्लस दो विकेट इसने लिया था लास्ट मैच में। उसके बाद अहमद बशीर, इसका बॉलिंग एक्शन मुझे नहीं मिला, सात ओवर ज़ीरो विकेट। बिलाल आसिफ, ये भी right arm off break bowler है, छः ओवर ज़ीरो विकेट। शुएबुल्ला नौ ओवर ज़ीरो विकेट। वकास मकसूद यहाँ से लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है। शुएबुल्ला भी मेरे हिसाब से पेसर है, मैं यहाँ पे मेंशन करना भूल गया। वकास मकसूद ने तीन विकेट लिया था। यहाँ से वक्सा वकास मकसूद बढ़िया बॉलर है, कासिम अकरम बढ़िया बॉलर है। उसके बाद बैटिंग सेक्शन से अगर बात करोगे तो यहाँ से नसीम, अखलाक और रिजवान हुसैन, ये जो प्लेयर्स हैं यहाँ से अच्छे मतलब प्लेयर्स हैं। जो बेंच पे थे उसमें क्या हुआ था, देखो बेंच पे जो थे उसमें से ये थे हसन अली, इंपॉर्टेंट प्लेयर है लेकिन बेंच पे देखा गया था, अगर खेलता है तो लेकर चल सकते हैं। अच्छा मतलब डोमेस्टिक सर्किट में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहता है हसन अली का, इंटरनेशनल में भी रहता है, ऐसा नहीं है कि इंटरनेशनल में नहीं है, इंटरनेशनल में भी अच्छा परफॉर्म करता है, प्लस डोमेस्टिक में और तगड़ा परफॉर्मेंस देता है यहाँ पे हसन अली। अब देखो इनका स्टैट्स अगर चाहिए तो स्टैट्स यहाँ पे दिया हुआ है। स्टैट्स में ताहिर जो कि लास्ट मैच में तीन रन पे आउट हो गया था, लेकिन प्लेयर अच्छा है, थर्टी वन की एवरेज रखता है, five seventy three run total इसने किए हैं। रिजवान हुसैन लास्ट मैच में अच्छा खेल के आ रहा है, ट्वेंटी थ्री की एवरेज। मोहम्मद साद ज़रूरत पड़ने पे बॉलिंग करेगा, ज़्यादा बॉलिंग नहीं करता है, थर्टी नाइन की एवरेज, लास्ट मैच में बीस रन पे आउट हो गया। उसके बाद अखलाक लास्ट मैच में सेंचुरी करके आ रहा है, एवरेज भी तगड़ा है भाई forty five point two five का। साद नसीम लास्ट मैच में सौ करके आ रहा है, thirty four point four two, two three seven five run total है, प्लस सेवेंटी वन विकेट्स दी, विकेट्स भी इसने लिया हुआ, लेकिन लास्ट मैच में बॉलिंग करते हुए नहीं दिखा था। अब देखो यहाँ पे जो है एक सौ एक रन किए थे, लेग ब्रेक बॉलर है, एल बी मतलब लेग ब्रेक, लेकिन बॉलिंग करते हुए लास्ट मैच में नहीं दिखा था। उसके बाद ये एस अब्दुल्ला बारह मैच में दस विकेट, कासिम अकरम एक मैच में दो विकेट, बशीर ट्वेंटी नाइन मैचेस में फोर्टी वन विकेट्स ए बशीर ने लिया हुआ है। अब ये बशीर आपको यहाँ पे मतलब कहाँ था, देखो ए बशीर सात ओवर ज़ीरो विकेट। अब इसका स्टैट्स देखोगे ए बशीर का तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन मैचेस में फोर्टी वन विकेट्स इसके टोटल लिस्ट ए मैचेस में है। देखकर चलना, ये प्लेयर भी आप लेकर चल सकते हो, भले ही फर्स्ट मैच में फ्लॉप हुआ हो, सेकंड मैच में आपको अच्छा करते हुए दिख सकता है। उसके बाद बिलाल आसिफ 74 मैचेस 911 रन 96 विकेट्स, शुएबुल्ला सात मैचेस में छः विकेट, वकास मकसूद 47 मैचेस में 78 विकेट्स, बिलावल इकबाल 21 मैचेस में 19 विकेट्स, हसन अली जो मैं बता रहा था ना तगड़ी परफॉर्मेंस देता है हसन अली, 75 मैचेस में 128 विकेट्स, किसके अंदर, डोमेस्टिक सर्किट के अंदर, मतलब लिस्ट ए में। इंटरनेशनल में तो है ही अच्छा, लेकिन डोमेस्टिक में और तगड़ा परफॉर्मेंस है इसका, 75 में 128 विकेट्स। उसके बाद अलीशान डिसेंट बैटर है, 13 matches 9 innings 168 runs. Usman Salahuddin 76 matches 78 innings में, सॉरी 78 नहीं 76 इनिंग्स में, एक मिनट, हाँ 76 इनिंग्स में करीबन ढाई हज़ार रन इसने किए हैं। अगर खेलता है तो ये भी एक आपके लिए मस्ट पिक ऑप्शन रहेगी। 46 की एवरेज ये भी रखता है तो ये भी आपको अच्छा करते हुए दिखेगा। भले ही लास्ट मैच में बेंच पे देखने को मिला था, लेकिन इस मैच में क्या हो सकता है, अंदर आ भी सकता है या फिर फिर बेंच पे ही रहेगा, इसको टीम कभी भी मौका दे सकती है। अली ज़रियाब आसिफ डिसेंट ऑप्शन है, दो मैच दो इनिंग्स थर्टी एट रन नाइनटीन की एवरेज है अली ज़रियाब आसिफ की। अब यहाँ पे आपके लिए मतलब best captain vice captain options कौन है, ये स्मॉल लीग के लिए है साद नसीम, मोहम्मद नवाज़, उमर अमीन और यम अखलाक, इन चारों में से आप किसी को भी स्मॉल लीग के लिए लेकर चल सकते हो। अब यहाँ पे ग्रैंड लीग के लिए जो प्लेयर्स हैं इस इसकी लिस्ट मैंने यहाँ पे दी हुई है।
एक तो है हमाद आज़म को ऐड किया, वक़ास मकसूद है, हसन अली अगर खेलता है तो नासिर नवाज़ को ज़रूर ट्राई करना। एक यहाँ पे मैं भूल गया टी ताहिर को, टी ताहिर को भी आप ट्राई कर सकते हो। और यहाँ से यू सलाहुद्दीन अगर खेलता है तो आप यू सलाहुद्दीन को भी ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो। भले नौमान अली वगैरह मैंने आपको पहले ही बता दिया था, वो प्लेयर्स भी अच्छे हैं ग्रैंड लीग के लिए, अगर खेलते हैं तो उनको भी आप ट्राई कर सकते हो। अब हमारी ड्रीम इलेवन टीम दो फिलहाल के लिए मैंने ये टीम बनाई है। अब लाइनअप्स आए मतलब नहीं आएगा तो इसी टीम के साथ जाऊंगा, लाइनअप्स आएगा तो मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, ये दो प्लेयर्स पे मैं रिस्क ले सकता हूँ, कासिम अकरम और अली इमरान की जगह पे, मतलब रिस्क नहीं रहेगा, इनकी जगह पे कोई दो और प्लेयर्स मैं दूसरे ले सकता हूँ। अली इमरान को इसलिए मैं ड्रॉप करने की सोच रहा हूँ, ये सिर्फ एज ए बैटर मुझे लेकर चलना है क्योंकि बॉलिंग बहुत कम करेगा, तीन से छः ओवर के बीच में ही बॉलिंग करते हुए दिखेगा, ज़्यादा बॉलिंग नहीं करता, लेकिन अपने दिन पे ये गुच्छों में विकेट लेता है, दो से तीन विकेट ले भी सकता है। कासिम अकरम अच्छा बॉलर है, लेकिन यहाँ पे इसकी जगह पे कोई अच्छा बैटर भी हम चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बैट्समैन अगर साठ सत्तर रन भी कर जाए तो ये दो विकेट भी ले जाए तो उससे ज़्यादा पॉइंट हमें यहाँ से बैट्समैन देगा, तो बैट्समैन भी लेने की कोशिश मैं कर सकता हूँ। लाइनअप्स आ जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं तो इसी टीम के साथ हम जाने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन स्वैप कर सकते हो, नवाज़ को कर सकते हो, वाइस कैप्टन यहाँ पे नसीम को कर सकते हो। आपके पास उमर अमीन का ऑप्शन है, मोहम्मद अखलाक का ऑप्शन है। ग्रैंड लीग के लिए हमाद आज़म है, आमिर जमाल है, सुहेल तनवीर है, वक़ास मकसूद है। ग्रैंड लीग में इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ सारा कुछ आपको समझ आ गया होगा। स्टैट्स वगैरह देख के अपना टीम आप क्रिएट कर सकते हो। स्टैट्स अगर चाहिए तो यहाँ पे फिर से मैं एक बार स्क्रॉल कर देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो पॉज करके। Recent performance, last match scoring, ये इनका नॉर्दर्न्स का। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वाले वीडियो सैयद मुश्ताक अली वाले ट्रॉफीज़ के वीडियोस में। तब तक के लिए धन्यवाद।